भारत को आजाद हुए 74 साल हो चुके लेकिन क्या आपको मालूम है कि आजादी के वक्त जिस भारत में 30 से भी अधेक एरलाइंस मौजूद थे यानि की 30 से भी अधेक ऐसी कमपनिया मौजूद थी जो हवाई जहाज का संचालन करती थी लेकिन आज के वक्त में सिर्फ और सिर हैं आखिर एरलाइंस में इतनी भारी भरकम कमी की वजह क्या थी जब अंग्रेज भारत छोड़का गए उस वक्त भारत पाकिस्तान और बांगलादेश को मिला कर पूरे अखंड भारत में लगभग 65,000 किलोमीटर रेलवे लाइन मौजूद थी त्वाजादी के बाद 74 साल में भारती सरकार ने रेलवे लाइन में कितना विस्तार किया जब अंग्रेज भारत छोड़का चले गए उस वक्त भारती रुपए की कीमत लगभग डॉलर के बराबर थी आखिर ऐसी कौन सी वजह है कि आज एक डॉलर 74 या 75 रुपए के बराबर पहुँच गया है आज के इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे कि आजादी के 74 सालों के बाद कौनसी चीज बहतर हुई है और कौनसी चीज ऐसी थी जो आज से 74 साल पहले बहतरीन हालत में थी आज उसकी तस्वीर बदल गई है तो सबसे पहले हम जिस चीज के बारे में बात करेंगे वो है 1947 के वक्त जब हमारा देश आजाद हुआ था दो भारत का एरलाइन कैसा था आपको जानकर हरानी होगी के 1947 में जब अंग्रेज भारत छोड़कर चले गए उस वक्त हमारे देश में इंडियन नेशनल एरवेज, एमबेक एरवेज, कलिंग एरवेज, एयर सर्विस ओफ इंडिया, भारत एरवेज, हिमालाय अवियेशन, डिक्कन एरवेज सहित लगभग 30 से अधिक एरलाइंस इंडिया में मौझूद थी, यानि कि 30 से भी अधिक संस्थाएं ऐसी थी, जो कि भारत में हवाई जहाज की सुविधाएं प्रदान करती थी, लेकिन आपको जानकर हरानी होगी कि आजादी के 74 सालों के बाद आज भारत में महस साथ एरलाइंस दरजल एरलाइंस के इतनी भारी संख्या में घटने की एक बहुत बड़ी वज़े है, जिस वक्त भारत आजाद हुआ था, उसी के कुछ साल पहले दूतिय विशुद का अंत हुआ था, दूतिय विशुद में अपना राज कायम करने के लिए अमेरिका ने हजारों हवाई जहास का निर्मान करवाया था, लेकिन जैसे ही दूतिय विशुद खत्म हुआ, अमेरिका के पास ना तो इतनी जगे थी और ना ही अतने धिक हवाई जहासों की कोई जरुद बची, अमेरिका ने अपने हवाई जहासों को बेचना शुरू कर दिया, उस वक्त भारत में बह बॉजनिस शुरू कर दिया, उन सभी बिजनसमेन को हवाई जहास के बिजनस का जरा भी नौलिच नहीं था, और भारती हवाई जहास के मारकेट में, कॉम्पिटीशन इस कदर बढ़ गया कि वे लोग इस कॉम्पिटीशन को समधाली नहीं पाए और धीरे धीरे भारत का हर के अलाइन बंद होता चला गया आज की वक्त में भारत में लगभग साते अलाइंस मौझूद हैं जो जोर शोर से अपने काम को पूरा कर रही हैं आपको जानकर हैरानी होगी कि आजादी के वक्त भारत में महज 15 एयरपोर्ट मौझूद थे लेकिन आज के वक्त हमारे देश म में 500 से भी जादा एयरपोर्ट मौझूद हैं और अभी भी कई ऐसे एयरपोर्ट हैं जो तयार हो रहे हैं अब बारी आती है भारत के मुद्रा की यानि की रुपेयों की दोस्तों आजादी के वक्त भारत की करंसी रुपया ही थी और आज भी रुपया है सोशल मीडिया पर आपने कई ऐसे मेसेज़िस पढ़े होंगे जिस पर ये दावा किया जाता है कि आजादी के वक्त भारत के रुपय की कीमत डॉलर से अधिक हुआ करती थी ये बात बिल्कुल घलत है लेकिन एक बात जो सच है वो ये है कि भारत के रुपय की कीमत आज जितनी गिर चुकी है इतनी तब नहीं किरी थी शायद आपको यकीन न हो लेकिन जिस वक्त भारत आजाद हुआ था उस वक्त एक डॉलर भारत के लगभग तीन रुपए के बराबर था लेकिन अमेरिका ने अपने देश के अर्थेव अस्था को इतनी तेजी से मजबूत किया कि 2020 आते आते आज उसी डॉलर की कीमत 74 से 75 रुपए तक आप हुँची है भारती मुद्रा से जुड़ी एक रोचक बात ये है कि जिस वक्त भारत और पाकिस्तान का बटवारा हुआ था उस वक्त पाकिस्तान की एक बड़ी समस्या ये थी कि पाकिस्तान में कौन सी मुद्रा चलीगी हुआ ये कि बटवारे के वक्त भारत के पास नोट छापने वाली 6 मशीने थी और वे सभी मशीने भारत में ही रह गए इसलिए पाकिस्तान ने पर्मिशन लेकर भारत की ही नोट पर हुकमें पाकिस्तान लिखकर अपना काम चलाया था अब बारी आती है बॉलिवुट की यानि की भारत में बनने वाली फिल्मों की दोस्तों आपको यकीन नहीं होगा जिस साल भारत आजाद हुआ था उसी साल भारत के सभी फिल्मेकर ने मिलकर 283 से भी जादा फिल्मों को लॉंज किया था हैरानी की बात तो ये है कि वो सभी 283 फिल्मों का बजट इतना जादा था कि उन में से हर एक फिल्म कम से कम औस तन देड़ से दो लाख के खर्च में तयार की गई थी बटवारे के बाद जहां भारत में कुल थेटर की संख्या 1384 थी वहीं दूसरी तरफ अलग हुए पाकिस्तान में कुल 117 थेटर थे आज की वक्त में बॉलिवुट को दुनिया की सबसे बड़ी फिल्म डस्वी की रूप में देखा जाता है बात अगर साल 2019 की करेंदू सिर्फ सिर्फ साल 2019 के अंदर ही भारत में 2000 से अधिक फिल्मों को रिलीज किया गया अब हम बात करेंगे भारत की आजादी के वक्त चीज़ों की कीमत की दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी जिस वक्त भारत आजाद हुआ था तब अच्छी कॉलिटी के एक किलो चावल महज 26 पैसे में मिलते थे शक्कर 57 पैसे किलो थी, कैरुसिन महज 23 पैसे पर लीटर और 55 किलो सीमिंट सिर्फ और सिर्फ 3 रुपए में मिलता था विसे आज सीमिंट की क्या कीमत है? यह आप हमें कॉमिंट करके बताईएगा दोस्तों आपको बता दें कि जिस वक्त भारत आजाद हुआ था उस वक्त दस ग्राम सोनी की कीमत एक सो तीन रुपए थी उसकी तुलना आज के वक्त से करें तो आज साल 2021 में दस ग्राम सोनी की कीमत 45,000 रुपए तक पहुँच जाती है भले ही एक सो तीन रुपए आज हम लोगों के लिए कम बात लग रही है लेकिन उस वक्त के लोगों के लिए एक सो तीन रुपए बहुत बड़ी कीमत थी 10 ग्राम सोना कैसे खरीच सकता था साल 1947 के वक्त भारत में रहने वाले आम आदमी की औसत सालाना कमाई 270 रुपए के आसपास होती थी और हाँ आपको बताना तो हम भूली गए जिस पेट्रोल को आज के वक्त में हम लोग 100 रुपए प्रती लिटर खरीदते हैं साल 1947 के वक्त उसी पेट्रोल डीजल की कीमत महज 30 से 40 पैसा होती थी वैसे देखा जाए तो साल 1947 वो दौर था जब भारत में पेट्रोल और डीजल की डिमांड जादा नहीं होती थी जितनी की आज है आज के वक्त में हर घर में 4-4 बाइक्स मौझूद हैं तबकि लोग साइकल से चलते थे बाद अगर 1947 के दौरान भारत के साक्षरता की करें यानि की पढ़ाई लिखाई की तो आजादी के वक्त पूरे अखंड भारत में सिर्फ 12 प्रतिशत लोग ही पढ़ लिखे थे उस वक्त पूरे देश में कुल 5000 हाई स्कूल, 600 इंटर कॉलेज और 25 उनिवर्सिटीज मौझूद थी अगर इसकी तुलना आज के वक्त से करें तो शायद आखको यकीन नहीं होगा इस वक्त हमारे भारत में सभी स्कूल और कॉलेज को मिलाकर उनकी संख्या 14,94,000 से जादा हो जाती है और वहीं आजादी के वक्त जहां भारत के सिर्फ 12 प्रतिशत लोग पढ़े लिखे थे आज की वक्त में 77 प्रतिशत से जादा लोग साक्षर हैं वह बात अलग है कि आज भी हमारे भारत के पढ़े लिखे साक्षर लोगों का वोट महज 500 रुपए में कोई भी नेता खरीद लेता है ये बड़ा ही दुर्भाग है हमारा अगर भारत की लाइफ लाइन यानि की भारती रेल के हम बात करें तो भारत में इसकी शुरुआत अंग्रेजों ने साल 1853 में की थी उस वक्त मुंबई में महज 33 किलोमीटर की दूरी को तै करने के लिए उस रेल गाड़ी को तीन इंजिन की जरुवत पड़ी थी और उसके बावजूद भी 75 मिनिट का वक्त लग गया था हाला कि अंग्रेज भारती रेल में धीरे धीरे तकनी की सुधार करते गए और साल 1947 में जब वे भारत छोड़ कर गए तो उस वक्त भारत पाकिस्तान और बांगलादेश तीनों ही देशों को मिला कर यानि की अखंड भारत में 65,185 किलोमीटर लंबी रेल लाइन थी देश की पूरी रेलवे व्यवस्त था देशी राजवार आव प्राइवेट कंपनियों के हाथों में था धीरे धीरे भारत सरकार ने रेलवे को पूरी तरह से अपने हाथ में ले लिया वहीं अगर हम बात 1947 के दोरान भारत के सडकों की करें तो भारत के हाईवे जिसे हम नेशनल हाईवे कहते हैं आपको जानकर हरानी होगी कि जिस वक्त देश आज़ाद हुआ था उस वक्त भारत में सिर्फ 21,000 किलोमीटर लंबी नेशनल हाईवे मौजूद थी लेकिन साल 2021 आते भारत में नेशनल हाईवे एक लाख पचास हजार किलोमीटर से भी जादा लंबा हो चुका है और इसके लंबाई लगातार बढ़ती जा रही है जिस वक्त भारत देश आज़ाद हुआ था उस वक्त भारत में कोई भी ऐसा रेलवे लाइन नहीं था जहाँ पर ट्रेन इलेक्रिसिटी के मदद से चलती हो लेकिन साल 2021 आते भारत का लगभग 80% रेलवे इलेक्रिसिटी पर चलता है उम्मीद करते हैं कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन को आउन करना बिलकुल मत भूलिएगा क्योंकि दर्थ एडवेंचर इन हिंदी की टीम आपके लिए हर रोज ये ऐसी जानकारियों से भरी वीडियोज लाती रहती है